Hello everyone, very warm welcome to my channel learning with Komal. तो आज की वीडियो में हम computation of capital gains in special cases को स्टडी करने जा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं, टोटल हम सिक्स केसेस स्टडी करेंगे और हमारा सेक्शन 45 से स्टार्ट होते हैं ये केसेस। और इससे पहले हमने long term capital gain, short term capital gain, capital asset, capital gain का इंट्रोडक्शन, काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड करी हैं capital gain पर, और उसी का ही कंटिन्यू करके हम सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आ गए हैं एक नए टॉपिक पर, जो कि है computation of capital gain in special cases. कि भाई कुछ ऐसे स्पेशल केसेस भी होते हैं जिसमें आ, किस तरीके से हम capital gain को कंप्यूट करेंगे वो आज की वीडियो में समझेंगे। चैनल पर न्यू है या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि आपके लिए ही हम वीडियोस लाते हैं। वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो सबसे पहले हमें गिवन है capital gain in case of damage और डिस्ट्रक्शन ऑफ कैपिटल एसेट। ये आता है हमारा section 45 sub section 1A में। तो ये हमसे क्या बोलता है कि केस क्या है कि कैपिटल एसेट डैमेज हो गई या कैपिटल एसेट का क्या हो गया, डिस्ट्रक्शन हो गया। तो इस केस में किस तरीके से आप capital gain को कंप्यूट करेंगे। तो यहाँ पर हमें मेंशन है कि where any person receive at any time during the previous year any money, कि जब एक पर्सन को जो है प्रीवियस ईयर में कुछ मनी रिसीव होती है, मतलब कुछ पैसा मिलता है, और वो पैसा किस लिए मिल रहा है या फिर कोई अदर एसेट भी मिल रही हो अंडर एनी इंश्योरेंस, ओके, तो असेसी या फिर उस पर्सन ने जो है इंश्योरेंस करा रखा था, ओके जी, तो उसको प्रीवियस ईयर में जो है पैसा मिला, रिसीव हुआ, किससे रिसीव हुआ, इंश्योरर से, ओके, क्यों? क्योंकि उसकी कैपिटल एसेट का क्या हुआ, डैमेज और डिस्ट्रक्शन हुआ, यानी कि उस असेसी ने अपनी कैपिटल एसेट का इंश्योरेंस करा रखा होगा, राइट, और उस कैपिटल एसेट का क्या हो गया, डैमेज हो गया, या फिर वो you know बिल्कुल डिस्ट्रक्शन हो गया उसका। तो उस वजह से इंश्योरर के द्वारा इंश्योरेंस जिसने उस असेसी को आ, पैसे मिले, तो इस पैसे को आप किस तरीके से लोगे। और यहाँ पे हमें कुछ बातें भी बोली गई हैं कि डैमेज और डिस्ट्रक्शन किस वजह से हुआ। तो नंबर वन बोला है फ्लड आ गया, कोई टाइफून, हरिकेन, साइक्लोन, अर्थक्वेक, या फिर कोई अदर यू नो प्राकृतिक आपदा आ गई। एक तरीके से ये सारे प्राकृतिक आपदा के कारण लिखे हुए हैं जिसकी वजह से हमारी कैपिटल एसेट डिस्ट्रॉय हो गई है, डैमेज हो गई है। ओके, दूसरा कोई सिविल डिस्टर्बेंस की वजह से, कोई रायट की वजह से, यू नो कोई जैसे कि हो जाता है ना डिस्टर्बेंस टाइप, जिसको हम बोलते हैं दंगा फसाद इन हिंदी में, तो उस टाइप का हो गया, या फिर या फिर एक्सीडेंटल फायर हो गया है, मतलब आग लग गई है गलती से, एक्सीडेंटली दुर्घटना हो गई है। ओके, तो इन वजह से जो है कैपिटल एसेट क्या हो गई है, डैमेज हो गई है। Fourth, action by an enemy. Okay, assessee का, उस पर्सन का कोई दुश्मन होगा जिसने ये करा होगा, राइट, दुश्मन भी ऐसा करते हैं ना। तो इन चारों पॉइंट जो हमने पढ़े, इन वजह से अगर कोई हमारी कैपिटल एसेट डैमेज या डिस्ट्रक्शन होता है और इंश्योरर के द्वारा जो है पैसा मिलता है असेसी को, उस पर्सन को जिसने इंश्योरेंस कराया था अपनी कैपिटल एसेट का, तो वो पैसा, उस पैसे की बात हो रही है। Then any profit और gain arising from receipt of such money. कहने का ये मतलब है कि वो जो पैसा रिसीव हुआ है, भले ही वो आपका कैपिटल एसेट का ही अमाउंट क्यों ना हो, बट आपको पैसा तो मिला है ना, और उसकी वजह से कोई आपको प्रॉफिट और गेन हुआ हो रहा है, मतलब उस पैसे की वजह से आपको कोई प्रॉफिट और गेन हुआ, तो वो जो प्रॉफिट और गेन होगा ना, वो capital gain के अंदर टैक्सेबल होगा, चार्जेबल होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम इसको एक एग्जाम्पल से समझें तो हमारी कैपिटल एसेट मान लो जितने की भी होगी, है ना, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, वन लाख की होगी। आप जानते हो हमारी कैपिटल एसेट जो है उस पर डेप्रिसिएशन भी लगता है, और या फिर कुछ भी बोल सकते हैं हम इसको। तो बेसिकली जो अमाउंट रिसीव हुई होगी वो इससे ज़्यादा हुई होगी, वो ऐसा हो सकता है इस केस में। तो एक तरीके से क्या हुआ, गेन हुआ। बस आपको ये ध्यान रखना है कि गेन हुआ है उस मनी से, ठीक है, तो उस गेन पर टैक्स लगेगा जिसको हम capital gains बोलते हैं। तो the income shall be deemed to be the income of the previous year in which such money और अदर एसेट इज रिसीव्ड। तो वो जो इनकम है वो प्रीवियस ईयर की इनकम ही कहलाएगी, और जब आप capital gain कंप्यूट करेंगे तो उस वैल्यू जो भी आपको मनी मिली है और जो भी वो फ़ायदा हुआ है वो कंसीडर करेंगे, या फिर जो है फेयर मार्केट वैल्यू जो मिली है shall be deemed to be the full value of the consideration received. तो उसको ही जो है हम क्या मानेंगे कि हाँ भाई इतना कंसिडरेशन मिला है, रिसीव हुआ है।
इसका अभी हम एक प्रैक्टिकल भी अटेम्प्ट करेंगे, तब आपको और ज़्यादा पिक्चर क्लियर हो जाएगी। सो डोंट वरी, बहुत ईजी सा है टॉपिक, कोई ज़्यादा इसमें कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। उसके बाद आता है हमारा section 45 सबसेक्शन 2, जो कि बोलता है कि कैपिटल एसेट जो है उसको स्टॉक इन ट्रेड में क्या कर दिया गया, कन्वर्ट कर दिया गया। तो अब हम जानते हैं जब हम किसी भी कैपिटल एसेट को, अ, स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट करते हैं तो उसको हम ट्रांसफ़र ही बोलते हैं, ट्रांसफ़र ऑफ कैपिटल एसेट ही बोलते हैं। तो जब ट्रांसफ़र ऑफ कैपिटल एसेट होता है और जब उससे कोई फ़ायदा होता है तो वो हमारा capital gain ही कहलाता है। यह आता है हमारा स-, section 45 सबसेक्शन 2 में। तो इसके बारे में क्या बोला है कि द प्रॉफिट और gain arising from the transfer by way of conversion by the owner of a capital asset into stock in trade, कि, अ, जब ओनर ने, अ, कैपिटल एसेट को कन्वर्ट किया स्टॉक इन ट्रेड में तो उसकी वजह से जो प्रॉफिट और गेन अराइज हुआ वो टैक्स के अंडर चार्जेबल होगा, under the head capital gains, capital gains के अंडर जो है वो चार्जेबल होगा। In the year in which such stock is sold, कि भाई जिस साल उस स्टॉक को बेचा जाएगा, और अदरवाइज ट्रांसफर्ड बाय हिम। जब देखो इसमें बोला क्या गया है कि आपने कैपिटल एसेट को किसमें ट्रांसफ़र किया, स्टॉक इन ट्रेड में किया, ठीक है, एक तरीके से वो हुआ तो ट्रांसफ़र ही। तो जब वो स्टॉक को सोल्ड किया जाएगा जिस भी साल में, तो जो भी यू नो, अ, प्रॉफिट होगा वो capital gain के अंदर चार्जेबल होगा, राइट। तो the for the purpose of computing capital gain in such cases the fair market value of the capital asset on that date which it was converted into the stock shall be deemed to be the full value of consideration received. तो इसके बारे में अब क्या बोला गया है कि जब हम capital gain को कंप्यूट करेंगे तो इस केस में क्या होगा, जो भी ना फेयर मार्केट वैल्यू होगी कैपिटल एसेट की, किस डेट पर, on which it was converted into stock in trade, कि जब उस कैपिटल एसेट को स्टॉक इन ट्रेड में क्या किया गया था, कन्वर्ट किया गया था, तो उस डेट को, उस डेट को फेयर मार्केट वैल्यू क्या थी कैपिटल एसेट की, वही हम जो है कंसीडरेशन मानेंगे, उसी को ही हम कंसीडरेशन मानेंगे कि भाई फेयर मार्केट वैल्यू कितनी थी उस टाइम पे कैपिटल एसेट की, तो उसको हम कंसीडरेशन मानेंगे for, uh, value of the consideration receive, कि हाँ भाई इतना कंसिडरेशन रिसीव हुआ। और uh, उसके बाद जो है अब हम इसका एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। जो अभी हमने फर्स्ट और सेकंड पॉइंट पढ़ा, इन दोनों पर ही ये जो है इलस्ट्रेशन 17, अ, दी गई है। तो इसको स्टडी करेंगे तो हमें दोनों टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो आप बिल्कुल प्यार से ध्यान देंगे इस टॉपिक के ऊपर और इस क्वेश्चन के ऊपर कि क्या बोला गया है। सबसे पहले बोला गया है कि कंपनी ने अपने प्लॉट को कन्वर्ट कराया, plot of land, convert its plot of land पर, जो कि उन्होंने ख़रीदा कब था, 2001 और 2 में ख़रीदा था 40,000 का। तो यहाँ तक क्वेश्चन क्लियर है कि कंपनी ने ना एक प्लॉट ख़रीदा था, प्लॉट ऑफ लैंड ख़रीदा था, 2001 और 2 वाले ईयर में ख़रीदा था, और कितने का ख़रीदा था, 40,000 का ख़रीदा था। तो कंपनी क्या कर रही है, उस प्लॉट ऑफ लैंड को क्या कर रही है, कन्वर्ट कर रही है। किस में कन्वर्ट कर रही है, स्टॉक इन ट्रेड में कन्वर्ट कर रही है। और कब कर रही है, 31 मार्च 2020 को कर रही है। ठीक है, कन्वर्ट मतलब कन्वर्जन डेट हो गई हमारी 31 मार्च 2020। तो जो फेयर मार्केट वैल्यू है उस टाइम पर, जैसे कि अभी हमने ऊपर वाले पॉइंट में पढ़ा ना कि जिस टाइम पर कन्वर्जन होगा उस डेट पर फेयर मार्केट वैल्यू क्या है उस एसेट की, तो उस डेट पर फेयर मार्केट वैल्यू है 4,50,000। तो the stock in trade is sold for rupees four lakh ninety thousand. Okay जी, तो वो जो स्टॉक इन ट्रेड को जब बेचा गया, कब बेचा गया, मई 2020 में बेचा गया, यानी कि आ, ओके, तो मई 2020 की ही बात हो रही है। 31 मार्च को कन्वर्जन हुआ था 2020 में, 4,50,000 था। ओके, और जब उसी स्टॉक को बेचा गया, जैसा कि अभी हमने ऊपर वाले पॉइंट में पढ़ा था ना कि जिस जिस डेट को हम, जिस ईयर हम सोल्ड करेंगे उस स्टॉक इन ट्रेड को, वही जो है उस टाइम पे जो भी फेयर मार्केट वैल्यू होगी वो मानी जाएगी। तो अब जब बेचा तो कितने में बेचा, 4,90,000 में बेचा। कब बेचा, मई 2020 में बेचा। किसको बेचा, स्टॉक इन ट्रेड, जिसको प्लॉट को कन्वर्ट कराया था स्टॉक इन ट्रेड में, अब स्टॉक इन ट्रेड को भी बेच दिया मई 2020 में 4,90,000 का। फेयर मार्केट वैल्यू कितनी थी, 4.50 थी। बेचा कितने में, 4.90 में, यानी कि फ़ायदा है एक तरीके से 40,000 का। तो अब हमें taxable amount income, taxable income find out करनी है, और साथ ही साथ हमें कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स भी गिवन है। 2001 और 2 में उन्होंने पहले ही बता दिया 100 था, और 2020 और 21 जैसे कि हमारा जो ट्रांसफ़र हुआ कैपिटल एसेट का, उस time cost of cost inflation index है three zero one, three hundred one. तो अब हम फटाफट से अपने सॉल्यूशन पर आ जाते हैं। तो सबसे पहले तो उन्होंने बिजनेस इनकम लिख दी कि भाई चार लाख पचास हज़ार की चीज़ चार लाख नब्बे हज़ार में बेची है, तो इनको चालीस हज़ार का प्रॉफिट तो बिजनेस इनकम में ही हो गया।
ठीक है, अब अब बात करेंगे capital gain की, कि capital gain को किस तरीके से इन्होंने कंप्यूट किया है। हम जानते हैं लॉन्ग टर्म capital gain क्यों आ रहा है, क्यों? क्योंकि प्लॉट, प्लॉट खरीदा कब था? 2001-2 में। बेचा कब, मतलब आई मीन कन्वर्ट कब कराया? 31 मार्च 2020। तो obviously long term capital gain है। तो अब हम इसको कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हमने देखा फेयर मार्केट वैल्यू 31 मार्च 2020 को थी 4,50,000 की उस प्लॉट की। बट हम जानते हैं कि हम index cost of acquisition minus करते हैं लॉन्ग टर्म capital gain में। जैसे कि आपने प्रीवियस वीडियो अगर वॉच की होगी तो आपको एल टी सी जी का कैलकुलेशन बिल्कुल अच्छे से आता होगा। यहाँ पे इम्प्रूवमेंट का कुछ टॉपिक गिवन नहीं है, कोई एक्सपेंसेस ऑफ ट्रांसफ़र गिवन नहीं है, बट हमारे को एक इतनी चीज़ गिवन है कि भाई ये जो लैंड, ये जो प्लॉट ऑफ लैंड खरीदा था ये तो गिवन है ना हमें, तो वो तो माइनस करोगे ना आप। तो हम जानते हैं एल टी सी जी में हम इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को कंप्यूट करते हैं। तो सबसे पहले ख़रीदा कितने का था? चार चालीस हज़ार का कंपनी ने प्लॉट को। उसके बाद ईयर ऑफ ट्रांसफ़र है क्या? 31 मार्च 2020। तो उस टाइम पे हमारा कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन इंडेक्स कितना है? 301। तो वो 301 लिखेंगे हम। ओके जी, डन। और 100 कहाँ से आया? क्यों? क्योंकि हमने प्लॉट ख़रीदा कितने का था, आई I mean mean, कौन से ईयर में ख़रीदा था? 2001 और 2 में। उस टाइम हमारा कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स कितना था? 100 रुपये। तो सॉल्व करेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा 1,20,400। तो इसको जब हमने माइनस किया तो ये आया हमारा 3,29,600। तो टोटल हमारी ये दोनों जो इनकम है ये टैक्सेबल इनकम कहलाएगी। I hope यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है ये क्वेश्चन। आगे हम बात करते हैं हमारे अनदर 45 सबसेक्शन 2A की, जिसमें हमें बोला गया है transfer of securities held with depository. Okay, तो सिक्योरिटीज़ का ट्रांसफ़र हो रहा है जो कि डिपॉजिटरी के द्वारा हेल्ड हो रही है। तो अब इसके बारे में क्या बोला गया है कि where any person has at any time during the previous year any beneficial interest in securities. Okay, तो सिक्योरिटीज़ की वजह से कोई बेनिफिट हुआ, इंटरेस्ट मिला प्रीवियस ईयर में किसी पर्सन को, और उस वजह से क्या हुआ, प्रॉफिट और गेन हुआ उस ट्रांसफ़र की वजह से। ओके, तो in respect of security interest in respect, जो भी इंटरेस्ट रिसीव हुआ है, जो भी इंटरेस्ट रिसीव हुआ है I mean profit in the respect of security shall be chargeable to tax as the income of the beneficial owner of the previous year. तो वो जो है चार्जेबल होगा, यानी कि वो हमारे टैक्सेबल होगा वो जो प्रॉफिट है। और in which transfer took place and not the of the depository who is deemed to be registered on of owner of securities. तो कुल मिला के यहाँ पे बोला गया है कि अगर किसी पर्सन को कोई बेनिफिशियल इंटरेस्ट हो रहा है सिक्योरिटीज़ में और उस वजह से कोई प्रॉफिट और गेन भी अराइज हुआ है और वो डिपॉजिटरी के द्वारा बनाया गया ट्रांसफ़र था और तो वो हमारा जो है चार्जेबल टू टैक्स होगा। बाकी इसमें कोई भी कॉम्प्लिकेटेड बात नहीं बोली गई है, सिंपल सा पॉइंट बोला गया है। नेक्स्ट हमारा आता है compulsory acquisition of an asset and enhanced compensation. तो ये आता है section 45 सबसेक्शन 5 में। इसके बारे में ये बोला गया है, देखो कि जब ना कोई एसेट कंपल्सरीली एक्वायर की जाती है किसी लॉ के अंतर्गत और जो कंसिडरेशन है वो कौन डिटरमाइन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर आरबीआई। आरबीआई बताता है कि इसका, इस एसेट का जो कंसिडरेशन अमाउंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट या आरबीआई डिसाइड करता है और कंपल्सरीली एक्वायर होती है वो एसेट। तो the consideration of which is enhanced और further enhanced by an authority और court, the capital gain in such a case shall be dealt with as under. तो अब वो जो कंसिडरेशन है उसको किस तरीके से डील किया जाएगा उसके केसेस हमें कुछ गिवन है कि वो जो कंसिडरेशन अमाउंट है उसको हम किस तरीके से डील करेंगे, किस तरीके से हम उसको capital gain के अंतर्गत चार्जेबल करेंगे नहीं करेंगे, वो अभी हम केसेस में स्टडी करेंगे। तो नंबर वन केस क्या है कि capital gain computed at the time of capital gain computed at the time of acquisition shall be chargeable to tax of the previous year in which such compensation और part thereof और सच कंसिडरेशन वाज फर्स्ट रिसीव्ड। तो यहाँ पे बोला गया है नंबर वन कि capital gain जब हम कंप्यूट करेंगे एक्विजिशन के टाइम, यानी कि जब वो एसेट एक्वायर की गई थी उस टाइम पे अगर हम capital gain को कंप्यूट करेंगे तो वो चार्जेबल टू टैक्स होगा प्रीवियस ईयर के लिए, और इन भाई जिसमें वो कंसिडरेशन जो है वो रिसीव हुआ था पहली बार तो वो चार्जेबल होगा। नंबर वन तो हमें ये बोला गया है। दूसरा क्या बोला गया है कि जो भी कंसिडरेशन अमाउंट होगी या जो भी वो नो यू नो कन कॉम्पनसेशन जो बढ़ाया गया है तो वो shall be deemed to be the capital gain, उसको हम capital gain मानेंगे प्रीवियस ईयर के लिए जो असेसी के द्वारा अमाउंट रिसीव करी गई है, तो वो भी capital gain के अंतर्गत क्या मानी जाएगी, I mean capital gain माना जाएगा उसको। और साथ ही साथ where compensation is received in pursuance of an interim order of any authority, कि अगर कंपनसेशन जो है वो अथॉरिटी या फिर किसी कोर्ट के ऑर्डर के तहत मिला है असेसी को, तो वो भी जो है चार्जेबल होगा in which the final order of the authority court is made. तो बेसिकली यहाँ पे बो-, यही बोला गया कि वो चार्जेबल होगा। तीसरा बोला गया है कि where in the assessment for any year, जब असेसमेंट हुआ किसी ईयर और the capital gain arising on transfer of capital asset has been computed under A और बी, जो भी हम ए और बी में कंप्यूट करेंगे capital gain को, जो भी capital gain अराइज हुआ था ए और बी में उसको, और बाद में उस कंपनसेशन या उस consideration is reduced is an in an appeal, और मान लो कि कंसिडरेशन जो है वो कम हो गया, और such assessed capital gain of that year shall be recomputed, तो असेस्ड जो भी capital gain होगा उसको दोबारा से कंप्यूट किया जाएगा। क्यों? क्योंकि कंसिडरेशन को रिड्यूस किया गया है इस वजह से। तो बेसिकली यहाँ पर यही सारे पॉइंट्स हैं कि किस तरीके से कंपल्सरीली एक्विजिशन हो रहा है किसी लॉ के अंतर्गत और किस तरीके से एनहेंस्ड कंपनसेशन है उसके बारे में किस तरीके से आप डील करेंगे, उसी के पॉइंट्स यहाँ पर हमें गिवन है। उसके बाद हमें बोला गया है, एक्सप्लेनेशन दी गई है बी पॉइंट से रिलेटेड। ये जो हमने बी पॉइंट पढ़ा इससे रिलेटेड कुछ एक्सप्लेनेशन गिवन है कि जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है या जो कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट है उसको हम नील लेंगे, यानी कि उसको हम कंसीडर ही नहीं करेंगे। और दूसरा, where the assessee expires और for any other reason the enhanced compensation is received by any other person, तो कॉम्पनसेशन जो है वो किसी दूसरे पर्सन के द्वारा रिसीव किया जाता है। क्यों? क्योंकि असेसी एक्सपायर हो गया है इस वजह से, तो वो अदर पर्सन जो है वो लाइबल होगा टैक्स पे करने के लिए under the head of capital gain. तो ये था हमारा फोर्थ पॉइंट या फोर्थ केस कह सकते हैं हम इसको। उसके बाद आता है हमारा फिफ्थ केस और फिर आएगा हमारा सिक्स, फिर हमारी वीडियो ख़त्म हो जाएगी। तो नंबर वन फिफ्थ है section 46 सबसेक्शन 2। तो इसमें क्या बोला गया है कि capital gain in the hands of the share holder in case of liquidation of company. तो कंपनी का क्या हो रहा है, समापन हो रहा है, लिक्विडेशन हो रहा है, और capital gain है जो वो किन के हैंड्स में है, शेयर होल्डर्स के हैंड में है, यानी कि प्रॉफिट जो है वो किन के हाथ में है, शेयर होल्डर्स के हाथ में है। और केस कैसा है, कंपनी का लिक्विडेशन हो रहा है। तो इसके बारे में इन्होंने क्या बोला है, जिनके हाथ capital gain है वही क्या है, लाइबल टू टैक्स, यानी कि वही उन्हीं का दायित्व है टैक्स पे करना। तो यहाँ पर share holder is liable to tax on capital gain, अगर उनको कोई मनी रिसीव हो रही है किसी एसेट से, और क्योंकि कंपनी के लिक्विडेशन में क्या होता है सर, जब हम कंपनी का लिक्विडेशन होता है तो एसेट्स को सोल्ड किया जाता है और उनकी वजह से अगर कोई capital gain होता है तो वो शेयर होल्डर्स के हैंड में होता है। तो शेयर होल्डर ही क्या होंगे, लाइबल होंगे capital gain के अंतर्गत टैक्स पे करने के लिए, राइट। तो the income chargeable in the hands of the share holder under the head capital gain would be in respect of money so received or the market value of the asset on that date of distribution. तो यहाँ पे बोला गया है कि वो इनकम चार्जेबल होगी, क्यों? क्योंकि वो शेयर होल्डर्स के हैंड में है और जो भी कैपिटल या जो भी मनी रिसीव हुई है उस एसेट के ऊपर, या फिर जो भी मार्केट वैल्यू है लिक्विडेशन के टाइम पर उस एसेट की, तो उसकी वजह से जो भी you know capital gain हो रहा है वो चार्जेबल होगा। कुल मिला के यहाँ पे हमें यही बोला गया है। साथ ही साथ ये भी बोला गया है कि जो भी अमाउंट मिलेगी, जो भी आएगी, उसको उसमें से हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को भी क्या करेंगे, कम करेंगे, माइनस करेंगे, और फिर जो अमाउंट निकल करके आएगी वो चार्जेबल टू टैक्स होगी under the head capital gain. आगे हमें बोला गया है नेक्स्ट केस में computation of capital gain on purchase by a company of its own share और अदर स्पेसिफाइड सिक्योरिटी, कि कंपनी ने अपने खुद के शेयर परचेज करे और उस वजह से कंपनी को capital gain हुआ, यानी कि प्रॉफिट हुआ। ये आता है हमारा section 46A के अंतर्गत। इसमें बोला गया है कि जब एक कंपनी अपने खुद के शेयर्स परचेज करती है शेयर होल्डर से, या फिर कोई अलग टाइप की सिक्योरिटीज़ हो सकती है वो, तो जो भी capital gain उनको होगा वो चार्जेबल टू टैक्स होगा in the hand of the transferor. कहने का मतलब है जो ट्रांसफर, ट्रांसफरर होगा वो टैक्स पे करेगा। तो the capital gain shall be computed as provided in section 48, जो कि हम कर चुके हैं कंप्लीट। Capital gain compute किया जाएगा और जितना भी you know फ़ायदा होगा यानी कि capital gain होगा वो टैक्सेबल होगा। तो ये थे हमारे कुल, अ, 6 केसेस जो हमने स्टडी किए। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है या आपको कोई पॉइंट समझ में नहीं आया तो मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। I hope आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर और मुझे कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और चाहे आप income tax पढ़ रहे हो, चाहे आप corporate tax पढ़ रहे हो, सभी के लिए ये वीडियोस रेलेवेंट है। किसी भी कोर्स से, कोई भी कोर्स कर रहे हो आप, capital gain सेम होता है।
प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें, प्लेलिस्ट सेक्शन चैनल का। Thank you so much.